हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi chess videos में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको one of the strongest player Reuben Fine की एक ब्रिलियंट अटैकिंग गेम दिखाऊंगा, जो कि उन्होंने Albert Horowitz के सामने 1934 में खेली थी। कई लोग सोच रहे होंगे यार Reuben Fine का नाम भी नहीं सुना, वो कहाँ से one of the strongest player हुए। देखिए दोस्तों, जब 1948 में वर्ल्ड चेस चैंपियनशिप होने वाली थी, उसमें Reuben Fine को सीधा इन्विटेशन मिला था, बट उन्होंने उस इन्विटेशन को डिक्लाइन किया क्योंकि वो जो है साइकोलॉजी में अपनी करियर बनाना चाहते थे। और उनका ओवरऑल जो है प्लस स्कोर रहा है इमैनुअल लास्कर के सामने, अलेक्जेंडर एलेखाइन के सामने, मिखाइल बोटविनिक के सामने और इवन जो है कैपेब्लांका एंड मैक्स यूए के सामने। सो आप अंदाज़ा लगा सकते हो दोस्तों कि वो जो है कितने स्ट्रॉन्ग प्लेयर होंगे। और उनकी दो बढ़िया चेस की बुक है जो कि काफ़ी फेमस है, एक है ideas behind the chess openings and दूसरी है बेसिक चेस एंडिंग्स। और दोस्तों इसके अलावा उन्होंने जो है और भी चेस बुक लिखी है और साइकोलॉजी पे भी जो है उन्होंने काफ़ी बुक लिखे हैं। तो आइए शुरू करते हैं, जहाँ पे Albert Horowitz के वाइट पीसेस थे और उन्होंने गेम की शुरुआत डी फोर से की एंड now Reuben Fine ने खेला F five Dutch defence. So Dutch defence का बेसिक मेन आइडिया क्या होता है? देखिए, Dutch Defense जो भी खेल खेलते हैं वो नॉर्मली जो है एग्रेसिव चेस खेलना चाहते हैं, वो वाइट के किंग पे अटैक करना चाहते हैं। एफ फाइव मूव की वजह से वहाँ पे जो है उनके लिए रुक लेफ्ट जो है काफ़ी क्लियर है and plus F five move जो है वो first of all basic chess opening principle जो है उसको भी फॉलो करती है। ऑफकोर्स यहाँ पे हम जो है डायगोनल वीक कर रहे हैं, बट वाइट के पास जो है कोई सीधा डायरेक्ट वे नहीं है कि उस डायगोनल को एक्सप्लॉइट कर पाए। सो एफ फाइव मूव की वजह से क्या होगा कि वाइट ई फोर नहीं खेलेगा। सो नॉर्मली जब भी आप जब डी फोर खेलते हो या फिर आप ई फोर खेलते हो, सामने ब्लैक की मूव ऐसी होती है कि आपको सीधा सीधा जो है D four and E four वाला पॉन सेंटर जो है वो नहीं अचीव करने देता। So okay F five and now knight to F three, knight to F six, G three, E six, bishop G two, bishop E seven, दोनों ने कैसल किया, C four and now D six. So यह है दोस्तों classical variation of Dutch defence, जहां पे ब्लैक जो है आगे चल के अपने लाइट स्क्वायर बिशप को एक्टिव करने के लिए ई फाइव पॉन ब्रेक जैसा कुछ सोचता है, जबकि ये सी फोर के बाद से आप जब जो है डी फाइव खेलते हो तो ये जो है स्टोन वेल फॉर्मेशन बन जाएगा, जिसमें ब्लैक के पास जो है स्ट्रॉन्ग होल्ड होता है ई फोर स्क्वायर का, बट सामने जो है ई फाइव स्क्वायर को टोटली जो है इग्नोर करता है। सो, आगे चल के वाइट के पीसेस जो है वो भी आ, जो है ई फाइव पे डेरा डालते हैं। But anyways C four and now D six, now knight C three, queen to E eight. Of course जब भी आप जो है एफ फाइव या एफ फोर खेलते हो तब आइडियाज़ नॉर्मली होते हैं या तो queen E one and then queen to E eight and queen को जो है वो अटैक में वाया एच फाइव या तो एच फोर से जो है लाया जाए। यहाँ पे क्वीन सी टू वाइट ने खेला and now knight C six and now A three. जबकि दोस्तों उसी पोजीशन में नाइट सी सिक्स के बाद काफ़ी ज़रूरी था कि आप जो है डी फाइव करके सेंटर में जो है वो अटैक करो। सो क्या होता है, जब भी आपका opponent wing side attack prepare करता है ऑलवेज जो है सेंटर में काउंटर प्ले लेना चाहिए, बट यहाँ पे उन्होंने मिस किया। यहाँ पे गेम कुछ इस तरह से कंटिन्यू हो सकती थी, E captures D five, knight captures D five and now bishop to D eight. But anyways knight C six and A three white ने खेला and now E five, Now d five, knight to d eight and now b four. So यहाँ पे क्या कर रहा है वाइट जो है क्वीन साइड एक्सपेंशन कर रहा है। सो नॉर्मली क्या होता है, जिसकी स्पीड मतलब जिसका स्पीड ज़्यादा होगा, जो अटैक पहले करेगा वही यहाँ पे विन होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, क्योंकि दोनों ने जो है बोर्ड के दो अलग अलग छोर पे स्पेस अचीव की है। सो बेसिकली यहाँ पे डिफेंस ऑर्गेनाइज करना जो है मुश्किल होता है जिस साइड आपको स्पेस कम है। इस पोजीशन में bishop to D seven black ने खेला and now knight to d two, queen to h five and now f three, knight f seven, e four and now f four. So दोस्तों इस पोजीशन में वाइट को क्या खेलना चाहिए? यहाँ पे वाइट को दोस्तों जी कैप्चर्स एफ फोर खेलना चाहिए एंड जो है सेंटर में कुछ जो है काउंटर प्ले रहे ऐसे ही ट्राई करनी चाहिए। यहाँ पे क्या हो सकता है, नाइट बी थ्री जो है वो वाइट खेल सकता है, सो वाई नाइट डी फोर वो जो है नाइट ई सिक्स या तो नाइट एफ फाइव पे ला सकता है और कुछ जो है वहाँ पे काउंटर प्ले क्रिएट कर सकता है, लाइक से जी फाइव क्योंकि पॉन पे अटैक था। Now knight d four, knight e five. यहाँ पे स्टिल ब्लैक को जो है इनिशिएटिव है क्योंकि उसकी उसके पास जो है किंग साइड स्पेस भी ज़्यादा है और उसका अटैक जो है ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, जबकि वाइट का अटैक क्वीन साइड अभी शुरू भी नहीं हुआ है, राइट। बट स्टिल ये बेस्ट चांस था वाइट के लिए। बट गेम में चलते हैं जहाँ पे जी फोर के बाद, सॉरी एफ फोर के बाद वाइट ने जी फोर खेल दिया और जी फोर जो है वो क्लियरली बैड मूव है क्योंकि आपने क्या किया, सेंटर को जो है सरेंडर कर दिया। अब सेंटर में कोई भी चांस नहीं है, आपने स्ट्रक्चर लॉक कर दिया। That means अगर आपको कोई भी काउंटर प्ले लेना है तो क्वीन साइड ही लेना, लेना पड़ेगा और एल्स जो है आपको डिफेंस ऑर्गेनाइज करने की ट्राई करनी पड़ेगी, जो कि काफ़ी डिफिकल्ट है अब इस पोजीशन में। यहाँ पे Reuben Fine ने क्वीन टू एच फोर खेला and now knight to b three upon h five और यहाँ पे मारना फोर से दोस्तों से आप जो है एच थ्री के लिए जाते हो, देन कैप्चर्स और उसके बाद f captures on g five, then even black जो है वो नाइट कैप्चर्स जी फोर भी अफोर्ड कर सकता है क्योंकि एच कैप्चर्स के बाद सिंपली उधर नाइट टू जी फाइव और यहाँ पे वेरियस थ्रेट है, लाइक आप एफ थ्री के लिए भी जा सकते हो पहले बिशप कैप्चर जी फोर खेल के, या फिर जो है rook to f six, rook to h six जैसे आइडियाज़ जो है वो यहाँ पे काफ़ी डेंजरस है। और सिर्फ जो है वो टाइम की बात है कि कब जो है वो वाइट यहाँ पे चेकमेट हो जाएगा। बट गेम में चलते हैं जहाँ पे एच फाइव के बाद जी कैप्चर्स ऑन एच फाइव खेला and now queen captures on h five, rook to f two, now knight to g five. दोस्तों यहाँ पे नाइट जी फाइव का पर्पज़ है कि आप जो है किंग एफ सेवन खेलोगे एंड then रुक को जो है वाया एच फाइव गेम में ला सकते हो, like rook to h six, rook g six, दूसरा रुक जो है वो अगेन एच एट पे आ जाएगा। सो ब्लैक यहाँ पे आराम से किंग साइड जो है अपने पीसेस ला सकता है और वाइट के पास देखिए कोई काउंटर प्ले नहीं है। अगर वो जो है बोर्ड की दूसरी ओर काउंटर प्ले लेने की ट्राई भी करता है तो भी उसके लिए पॉसिबल नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा आप सी फाइव करोगे, देन जब भी कैप्चर करोगे हम पॉन से कैप्चर करेंगे और knight on f six and bishop on d seven कुछ इस तरह से पड़े हुए हैं कि आपको जो है कोई एंट्री स्क्वायर नहीं है यहाँ पे। सो के गेम में knight to d two white ने खेला and now king to f seven और इस पोजीशन में नाइट टू एफ वन खेला गया, जबकि उधर वाइट के लिए बेटर था कि वो किंग लेके जो है वो अपना रास्ता नापते, बट एनीवेज गेम में जो है उन्होंने नाइट टू एफ वन खेला and now king to sorry rook to H eight and now knight to E two. से इसी पोजीशन में आप ट्राई करते हो सी फाइव, बट देखिए यहाँ पे रुक एच सिक्स पॉसिबल है एंड से कैप्चर करते हो देन सी कैप्चर्स, और अभी भी जो है कोई भी काउंटर प्ले नहीं है क्योंकि तीनों स्क्वायर में जो है आपकी क्वीन आके कुछ कर ही नहीं सकती, right. Okay, so basically queen C seven आ भी जाएगा, बट वहाँ से आगे क्या, क्योंकि नाइट जो है बिशप को गार्ड कर रहा है, तो बेसिकली आपके पास जो है कोई भी दूसरा चांस नहीं है। और दूसरी बात यह है कि सिर्फ क्वीन अकेले आके क्या करेगी, उधर दूसरा कोई पीस जो है वो इतना जल्दी अटैक में नहीं आ सकता है। सो रुक एच एट के बाद knight to E two, now queen H four, queen D two and now knight to H five. So देखिए कोई जल्दबाजी नहीं है, उन्होंने जो है नाइट जी थ्री प्रिपेयर करा है, बट वो जो है जब टाइम आएगा तब खेलेंगे। यहाँ पे knight to C three and now rook H six, rook E two, rook G six, king H one and rook H eight. So देखिए सारे के सारे पीसीस जो है वो अभी यहाँ पे अटैक में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, राइट। जबकि वाइट के जो है दो पीन, दो या तीन piece specially knight bishop and rook जो है कुछ भी कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा है। दैट मीन्स यहाँ पे दोस्तों स्पेस एडवांटेज जो है वो काफ़ी बड़ा फैक्टर बन चुका है। आपको जिधर स्पेस होती है ना उधर आप जो है फ्रीली मैनूवर कर सकते हो, आपका ओपोनेंट उधर जो है फ्रीली मैनूवर नहीं कर सकता। सो अपने पीसीस जो है डिफेंस में नहीं ला सकता। यह ड्रॉबैक होता है जब आपके पास स्पेस एडवांटेज नहीं है तब। और इस पोजीशन में दोस्तों रुक टू एफ टू खेला गया और अब ये जो है चार मूव में चेकमेट हो रही है। सो वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए किस तरह से फोर मूव में चेकमेट हो सकती है। रेडी दोस्तों, यहाँ पे आया knight to G three check, okay, और इस पोजीशन में किंग टू जी वन खेला गया। से आप जो है knight to G three check के बाद और नाइट से कैप्चर करते हो, but then queen captures on H two, उधर जो है चेकमेट थी। So rook F two, knight to G three check, and now king G one only move, and now knight to H three check, brilliant move. Idea क्या है? आइडिया ये है दोस्तों कि डिस्कवर चेक देना है एंड जो है यहाँ पे कॉरिडोर या अरेबियन मेट जैसी पोजीशन बन रही है। बिशप कैप्चर एच थ्री यहाँ पे फोर से और कोई मूव नहीं है चेक को सेव करने के लिए। और अब knight to E two double check और किंग टू एच वन जाने के बाद जो है सिंपली उधर rook to G one checkmate हो रही थी। सो इसलिए नाइट ई टू चेक जैसे ही आया इस पोजीशन में Albert Horowitz ने रेजिग्नेशन दे दिया। सो दोस्तों कैसी लगी आपको Reuben Fine की ये गेम और आज का वीडियो? आई होप मेरा वीडियो और ये गेम दोनों ही आपको काफ़ी पसंद आए होंगे। पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूले। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।